तो है लो कि एक है अप सब का फांडेशन के हमें सब्सक्राइब कर चुके हैं इस लेक्चर के कंप्लिट होने के बाद के टालिस्ट वाला प्रोट्षन था वह समाप्थ हो जाएगा और इस लेक्चर के बाद जो हम लोग अगला लेक्चर बनाएंगे वो रिलेटेड होगा तो हमें लग सीखने जा रहे हैं इंजाइम के टालीष्ट जो होता है उसके बारे में सीखेंगे तो हम लोग पहले भी करेक्टरिस्टिक्स देख चुके तो गजो प्रॉपाटिस होता है उससे थोड़ा सा अलग हम लोग हैं वो इंजाइम केटालिस्ट का कुछ करेक्टरिस्टिक देखेंगे यह कुछ करेक्टरिस्ट्रिक साँ इंजाम के टालिस्ट का जो एक ही करकर अ Miz often तो दिक मुआestry मूर्ष हाइदि देख चुके हैं केटाATOR बेख तो होता है वह आप लेते हैं आप उन मॉलेकोला अगर आप लेते इंजायम क्यालिस्ट का तो वह 6 molecules per minute तो अगर आप 5049 अगर लेते हैं तो वह तेन का पावर 6 reaction molecule धूंट में बदल लेगा पर मिनट मतर्थ एक मिनट में तो देख लिए है कितना जाते एफिसेंसी है इसका तो पहले आपको बता चुके हैं के टालीश जो होते हैं बहुत ही एस्पेसिफिक होते हैं एक रियक्षन के लिए अगर काम कर रहा है कोई के टालीश तो दूसरे रियक्षन के लिए काम नहीं करेगा उसी तरह इंजायम के टालीश जो होते हैं वह बहुत यह पलसकार बंड़ा एक सब्सक्राइब तो यह जो इंभर्टेज को ही बदलेगा सुक्रोज के लिए यह लिए नहीं करेंगे यह जो इंजाइम के टालिस्ट्थ होते पहले Independence मियाठ रिखेंगे करें वादिनु चलिख ặcावैंज उसके बाद अंवां प्ना क्यों एक टमपरेचर पे पर टम पार्टीप्रेचर पर बहुत याधर अक्टिव होता है और इस कारन उसका एफसेंसी बहुति मैक्सिमम करें एकन वरकर हो हो जाता है लेकिन उसके बाद अगर आप तो फिर उसका फिर अस्ट की विटी जो है कॉम हो जाता है तो इस तरह सो औपकार याइफ हो पे, पर Era और रेट्ट बिकॉम्द मेक्सिमम एच एक पर्टिबलर टे मट्रेचर कोल्ड आज ओप्टिमम टे मट्परेचर तो ध्याना कें एक लिच्स टे मट्रेचर पे जो इंग की टालिस्ट होगा वह रिवख और इस टे मट्रेचर पहई इस को लोग बोलेंगे अप्टिमम टेमप्रेचर और लिविंग बॉड़ीज जो अप्टिमम टेमप्रेचर होता है जिस पर के टालिस्ट जादे से जादे काम करेगा वह टेमप्रेचर होता है 298 Kelvin to 310 Kelvin और हम जानते हैं human being का जो नर्मल टेमप्रेचर होता बॉड़ी का 37 27 degree Celsius होता है उसी को Kelvin बोलेंगे 310 Kelvin तो इस बीच में अगर टेंपरेचर आएगा living bodies का तो उसमें जो engine catalyst है वो बहुत ही maximum काम करेगा उसके बाद आते हैं अगला point तो अगला point है living bodies का एक normal pH होता है अगर वो normal pH में living bodies है तो वहाँ पर catalyst हुआ है वह maximum काम करेगा देर रेट है विकॉम मैक्सिमम आट पार्टिकूलर पीच कॉल्ड आज optimum pH तो optimum pH मतलब living bodies का पीच होगा अगर उस रेंज में living bodies का पीच है तो उसमें जो मेक्सिमम काम करेगा और living bodies का जो नॉर्मल पीच रहना चाहिए वह रहना चाहिए फाइब टू सेबन पीच ठीक है तो फाइब टू सेबन पीच अगर आएगा तो इंजाइम के टालिस्ट ज्यादा से ज्यादा वर्क करेगा उसके बाद आते हैं अगला point केटालिस्ट को हम लोग पहड़ चुके हैं केटालिस्ट का एक साथ ही होता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोमोटर्स प्रोमोटर्स केटालिस्ट के छमता को ब्रहा देता है और वह ही हम लोग बात किये थे इनिबीटर्स और क्वाइजन जो केटालिस्ट के छमता को क्या पित्व को बढ़ा देता है जैसे हम बात करेंगे कोई इंजाइम का तो मैं अगर आप मिला दोते हैं तो ओ रयक्षिंट जो है वह मतलब विच्इमिन रहे जरी के लिए को इनजाइम का काम नखेंगे तो को को एंजाम के परजयनस में इंजाइम के टलिस्ट का जो है उसका बढ़ जाएगा उसी तरह अगर lock जो अंजाइम के 2 बढ़ जाता है तो भी कि इसके जो रेट वह भी का होगा बढ़ी है का इस मेक्टल का आईन है जैसे सोड्याम का पोटासियूम का इस तर अगा अन को हम लोग बोलेंगे इसको बोलेंगो अक्ली वेटर एक्टि वेटर ये अक्तिवेटर के काम करता है और जो ही DB केटालिस्ट उसका छंता बड़ता है को इनजाइम एड हो जाएं इंजाइम केटालिस्ट में तब में चंता बढ़ता या इंजाइम में अगर मेटल से या को चिए ग। यह अपर मोटर का युजय करते हैं इसके लिए तो आजरा मिन्स सीखे थे एक के टो इनिवीटर और पौइजंस उसके आक्रिबीटी को कर देता है उसी तरह इंजाइम के टालिस्ट के भी छमता को इनिवीटर्स और वसको कर देता है कि यह सब कुछ हैं जिसका हम नुग ध्यान रखेंगे फिर से हम रिपीट कर रहते हैं इंजाइम के तैस्ट का कुछ करेक्टिक है किसी सब कराने के लिए यह सब्सक्राइब होता है जैसे enzyme catalyst अगर आप एक molecule लिजेगा तो वह दस लाक reacting molecules को प्रोड़क्त में बदलने का छमता रखता है इसलिए highly efficiency होता है दुसरा highly specific होता है तो हर एक אח होता है बहुत ही specific होता है बहुत ही selective होता है हम लोग पढ़ चुके हैं अगर यह करें जैसे यो कविसरी करती शुक्रोज को करता दौस्त पर्ट सुक्रोज के लिए काम करेंगा फिर दूसरी के क्लिए काम काम नहीं करेगा इसका ध्यान रखेंगे उसके बाद highly active अंडर optimum temperature catalyst एक खास temperature पे अपना maximum efficiency को शो करता उसी तरह enzyme catalyst भी एक खास temperature पे living bodies में अगर temperature है 298 Kelvin to 310 Kelvin इस बीच अगर temperature होगा living bodies का तो इसमें जो होगा enzyme ज्यादे से ज्यादे काम करेंगा इसलिए जब तविए बिगर जाता है temperature हम लोगों का भैरी कर जाता है कम हो जाता या ज्यादे हो जाता है तो उस समय enzyme catalyst पूरे efficiency के साथ काम नहीं करते हैं अगला है optimum pH तो हम लोग जानते है living bodies के लिए pH का भैलू एक नॉर्मल रेंज में नाना बहुत ही ज़रूरी है अगर pH नॉर्मल रेंज में नहीं होगा के चमता को अगर जाएगा उसका रेक्शन बढ़ जाएगा उसी तरह अगर हम जाय्म से में मेंटल के आयन को यथ कर देंगे तो भी इनजायाइं के टेलिस्ट का जो टेंडेंसी है जो जो पूटेंसियल वह क्या होगा बढ़ यागा और वह तेजी से काम करेंगा उससी हम लोग सीखेंगे एक थियोरी जो यह explain करेगा जो इंजाइम केटालिस्ट काई से काम करता है तो इसको आप कोपी कीजिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं है तो डियारेश्वेंट्स अब हम लोग सीखने जा रहा है इंजाइम केटालिस्ट का मेकानिज्म जा इंजाइम केकाम करता है और इस मेकानिज्म को हम लोग समझेंगे स्वाइब काता है यह उनकी के पास होता है यह हो गयाasons या इसी को आप बोलेंगे पोर्स और यह बहुत ही एक्टिव होता है तो यह होगी आपका इंजाइम इसको टी से लिख देते हैं और यह होगी आपका रियक्टेंट जिसको बोलेंगे सफ्ट्रेट इंजाइम हो गया यह आपका हो गया सफ्ट्रेट या इसी को आप बोलेंग तो देखिए इस enzyme के पास क्या है, cavities है, ports है, जिसको हम लोग बोलेंगे active site, क्या बोलेंगे active site, it is active site आफ एंजाइम वीच कॉंटेंड आफ एक्टिब ग्रूप्स तो तो देखिए एंजाइम के पास कैविटीज होता पूर होता है उस पूर को हम लोग बोलते हैं अब यह जो है अब यह अब यह जो होता है अब यह जो आपका रियक्टेंट अब ध्यान रखना है इसका जीस तरह का कैविटीज होगा enzyme catalyst का जिस तरह का cavities होगा उसी का complementary shape इसका होगा जैसे ताला और चावी को ध्यान से देखिए तो चावी जिस shape का होगा उसी shape का अगर ताला होगा तो दोनों एक दूसरे में fit होगे और दोनों जब एक दूसरे में fit होगे तो वो चावी काम करेगा और उस ताला को unlock कर सकता है या लोग कर सकता है लेकिन अगर जिस तरह का ताला है उस तरह का चावी को काम करना है अगर ताला को अनलोग करना है या लोग करना ताला और चावी दोनों का सिफ माहिने रखता है चावी के काम के लिए चावी अगर काम करेगा ताला को अनलोग या लोग करेगा तो उसके लिए दोनों का सिफ एक दूसरे का कॉंप्लिमेंटरी होना जरूर चाबिस से ऑणलॉक हो जाएगा या लोक हो जाएगा है इसलिए दोनों का से ध्यानक नहीं विवीटी्स है इसी के कॉंपलींेंटरी होना चाहिए सब स्टेट के पाम कि it has कॉंपलींटरी से इन जाइन के टैलिश्ट का जो सेफ है उसी के इसको होना है अगर इसका जो फिर आपस में फिट नहीं हो पाएगा तो जो उसी का कम्प्लिमेंटरी सफ होगा किसका सब्सक्राइट का और इस तरह दोनों क्या होगे एक दूसरे से फिट हो पाएंगे तो दोनों एक दूसरे मोगा जाएंगे फिट injured पो यह जब ही जो है तालर में कब लेगा तो लेखें यहाँ पे सब्सक्राइटेट थिरट इन्टू पावी कविटीस और जांग एंज हम के टॉट कटलिस्ट कर टो फार्म एक्टिवेटर्ट कॉंपलेक्स तो ध्यान रहकेंगे यहां पे जो आप देख रहे हैं जो रियक्टेंट है उसका से जो उसका लोब है उसके को बीधा होना चाहिए अबorder क्या होगा सव्टेड जो होगाउ से सब्सक्राइलेशनक विह जैसे फीट होगा तो उसको हम लोग बोलेंगे आक्टिवेटेड कंप्लेक्स तो जैसे दोनों फीट होगा तो उसको हम लोग को बोलेंगे activated complex का formation हो गया मतलब intermediate का formation हो गया फिर यह क्या होगा यह ब्रेक करके इड़ ब्रेक्स या डिकंपोज कि टू इल्ड प्रोड़क्ट और यह तूट का डिकंपोज होकर प्रोड़क्ट का प्रोडाट का formation करेगा और इस तरह इंजाइंट के टली जो था जैसा था वह इसा ही रहे गा और रियक्टन जो था वह प्रोड़क्ट में बदल जाएगा यहां पर लेक्टन मॉलिकूल तो ब्रेक हो गया और प्रोड़क्ट का का होना चाहिए तभी वह थोनों एक दूसर में फिट हो पाएंगे और की जो है अपना काम कर पैगा लॉग को ताला को वह लॉग और अन्लॉग कर पाएंगा तो दोनों का सेप जरूरी है इसलिए ध्यान लखेंगे यहां पे दोनों का सेप इंपुडेंड है इनजाइंड का का भी और स्फ्रेट का भी इन सीह से कहना होना चाहिए ताकि वह एक दूंसे को फिट हो सब्सक्राइब और इसे बाद के डिकमपो स्थे डिसी ठीडी को कुछ ऑप हीक्ज़ा नosphory क्योंकि यह कि लॉग जयसा सिमलर है इसल्यकों कभा लेंगे कैसी है तो एक इसकप्रेश कहां भी को सुट्रियए फिर हम लोग नेक्स लेक्चर में मिलें जाया अब नए लेक्चर के साथ अब देखेंगे जितना भी आटो मोबाल से उसमें से भूआ निकलता है जिसको प्रोड़क निकलता है उससी को बोलता है अब यह स्मोक देखेगा यह स्मोक जो होता है और और अब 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 यह आजाएंगे तो फिल डिफिकल्टी जो है ज्यादा अब ज़्यादा ज्यादा पॉलूशन होगा वह इंवार्मेंट के लिए उतना ही डेंजर है नहीं लेकिन उस पॉलूशन को रिडिउस करने के लिए उसको कम करने के लिए सबस्क्राइब है ज़ो और तो मुबाइल जो में रहता है और वह का करता है उसको कमके लिए जमें रहता है जैसे अगर आगले जो अब इसको क्या करता है के टालिष्ट है प्लेटीनम और प्लेटीनम किसके परजन में निक्या ऑक्साइट परजन में तो यह उसी तरह नाट्रिक ऑक्साइट का अगर बात करेंगे और इसको भी इसी तरह यहीं के टालिष्ट है कि वह इसको केटराइश कर देता है एंक कॉलोष पॉल्टो में इसको नाइट्रॉजन में पंभर्ण कर देता है तो उसके पॉइंधन घाल और वह अच्छा चैन तुछ तरह यहां प्लाइन पाइनश्ट में बदल देता है तो तो गतल जादे हार्मफल होता है इसमें प्रिश्य होगि आपका यह तो यह नोब अ यह एक आपको मेटल ऑपसाइड जाय को समय कि धियान रखेंगे तो इस तरह यह अटो मोबाल में भी यूश होता है जो क्वाजनास गैस को नंक्वाजनास गैस या कम्वाजनास गैस में बढ़ा लेता है तो इसको आप कोफी कीजिए फिर आपनों नेक लेक्चर में सीखेंगे के बारे में सब्सक्राइब कर चुके हैं उसके बारे में लोग पढ़ेंगे सीखेंगे के बारे में मिलेंगे सब तक के लिए बार बार बेस्ट अब्लाग टेक्चराइब